हेलो फ्रेंड्स, मैं मयूर veefix India की यूट्यूब चैनल में अगेन आपका स्वागत करता हूं। आज इस वीडियो में हमारा जो ये BGA rework station है R five six zero, वो आपको इंट्रोड्यूस करना चाहूँगा। आजकल लगभग हर एक सर्किट, चाहे वो टीवी का मदरबोर्ड हो, लैपटॉप का मदरबोर्ड हो या डेस्कटॉप का मदरबोर्ड हो या फिर डीवीआर का बोर्ड हो, या आजकल इंडस्ट्रियल मशीन्स के जो बोर्ड आते हैं उसमें भी बीजीए आईसी अभी कॉमन हो गया है। तो काफ़ी सारे बोर्ड्स में बीजीए आईसी आने लगा है और उसके रिलेवेंट फोल्ड्स जो है वो आते रहते हैं। तो हमें उसको रिप्लेस, बीजीआईसी को रिप्लेस करने की ज़रूरत पड़ती है। तो बीजीआईसी रिप्लेस करने के लिए ये एक अच्छा टूल है कि इसको आप आईसी फेल ना हो या पीसीबी डैमेज ना हो उस प्रकार से आईसी को रिमूव कर सकते हैं और इसको रीबोल करके वापस उसको अच्छे से माउंट कर सकते हैं, जिसके लिए प्रॉपर BGA machine होना बहुत ज़रूरी है कि जिसमें प्रिसाइज हीट हो और आईसी और पीसीबी को बिना डैमेज किए हुए आईसी को प्रॉपरली माउंट कर दे। तो आइए मैं आपको इसके बारे में थोड़ा इंट्रोड्यूस कर दूं। ये मशीन में हमने तीन हीटर्स रखे हुए हैं, जो कि ये अपर हीटर है जिसको आप यहाँ से अप डाउन कर सकते हैं और उसको यहाँ पे रोटेट भी कर सकते हैं। पीसीबी और आईसी को ऑपरेट करने के लिए इसको हम साइड में ऐसे मूव कर सकते हैं। यहाँ पे डाउन हीटर है और ये तीसरा जो हीटर है वो आईआर प्लेट्स लगी हुई है जो कि पीसीबी को प्री हीट करने के लिए है। और वो हीटर जो लगे हुए आईआर हीटर, उसमें लास्ट वाले जो दो हीट प्लेट्स है, ये और ये, वो दोनों यहाँ से हम इसको ऑन ऑफ कर सकते हैं, ये लेफ्ट हीटर और ये राइट हीटर। जो कि बड़ी अगर पीसीबी है, साइज में बड़ी पीसीबी है, तो पूरी पीसीबी को प्रॉपर हीट मिले उसके लिए हम ये दोनों हीटर्स को यहाँ से ऑन कर सकते हैं। अगर छोटी पीसीबी है तो ये दोनों को हम ऑफ रखेंगे तो भी चलेगा। ये उसका मूविंग प्लेटफॉर्म है जहाँ पे आप किसी भी साइज़ का जो पीसीबी है वो आप माउंट कर सकते हैं और ये उसके आर्म है पीसीबी को सपोर्ट के लिए। सो ये प्लेटफॉर्म दिया हुआ है। यहाँ पे ये उसका एचएमआई कंट्रोल है जहाँ से आप कमांड दे सकते हैं, सारे प्रोफाइल सिलेक्ट कर सकते हैं, रन कमांड है और यहाँ पे उसका करंट प्रोफाइल जो है उसका टाइमिंग दिखेगा, temperature, upper heater, down heater और आईआर प्लेट्स का यहाँ पे टेम्परेचर डिस्प्ले होगा। यहाँ से ये एलईडी स्पॉटलाइट जो है उसका ऑपरेशन बटन है, ये start on button, emergency stop, अगर कुछ गलत ऑपरेशन हो जाए तो आप उसको इमरजेंसी स्टॉप प्रेस कर सकते हैं, जिससे यहाँ पे इमरजेंसी स्टॉप लिख के आ जाएगा, ये बजर विथ इंडिकेशन आएगा और ये कोई भी बटन जो है वो ऑपरेट नहीं हो पाएगा अभी।
ओके, सो इसको रिलीज़ करने के लिए अगेन इसको रोटेट करके छोड़ देते हैं तो ये नॉर्मल एज it is हो जाएगा। सो फ्रेंड्स, ये जो R five six zero machine है उसके ऊपर हम एक प्रैक्टिकल डेमो देखते हैं, जिसमें ये एक सोनी टीवी का मदरबोर्ड है जिसमें मीडियाटेक का प्रोसेसर लगा हुआ है, बीजीए माउंटेड है। तो हम ये आईसी को ये मशीन के ऊपर रिमूव करके देखते हैं कि कैसे फंक्शन करता है पूरा मशीन। तो सबसे पहले ये डाउन हीटर का नोज़ल है जिसको हम डाउन हीटर के ऊपर माउंट कर देंगे और इसमें ये जो बोल्ट दिया हुआ है वो पीसीबी सपोर्ट के लिए है। तो पीसीबी के हाइट के मुताबिक अप्रोक्सली उसको ओपन रखना है जिससे पीसीबी को सपोर्ट मिलता है। और यहाँ पे अपर नोज़ल लगेगा जो कि आईसी की साइज़ के मुताबिक अलग-अलग नोज़ल रहता है। तो हम अभी जो आईसी ऑपरेट कर रहे हैं उसके लिए ये नोज़ल जो है वो सफिशिएंट है। 18.18 का ये नोज़ल है, इसको हम यहाँ पे ऊपर की तरफ माउंट कर देंगे और फिर पीसीबी को यहाँ पे माउंट करना है स्टैंड के ऊपर। हीटर के सेंटर में आए वो प्रकार से पीसीबी को माउंट करना है। और ये प्लेटफॉर्म को भी लॉक कर देना है जिससे कि प्रोसेस के दौरान वो हिले नहीं। हीटर को आईसी के ऊपर डाउन करना है। तो ये जो है हीटर का पीसीबी का सब सेटिंग हो गया है। अब यहाँ पे प्रोफाइल जो है वो सिलेक्ट करते हैं। प्रोफाइल यानी कि हमें उसको कितने हीटिंग से आईसी को निकालना है। तो यहाँ पे दो प्रोफाइल्स रखे हुए हैं जिसमें यहाँ जाके आप इसका डेटा जो है वो रीड कर सकते हैं। जैसे कि one two three four five six stage में इसको हीटिंग का डेटा दिया हुआ है। तो इसमें मैक्सिमम जो टेम्परेचर है वो 265 तक इसको सेट किया है। इसको यहाँ डाउनलोड करेंगे तो ये प्रोफाइल सिलेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे करंट कर्व में आपको वो कौन सा प्रोफाइल सिलेक्ट है वो उसका डेटा पूरा डिस्प्ले होगा।
तो यहाँ पे रन कमांड दे देंगे तो यहाँ रनिंग स्टेटस आ गया और उसका टाइम जो है वो यहाँ पे डिस्प्ले होगा। ये अपर हीटर का टेम्परेचर यहाँ डिस्प्ले होगा, यहाँ डाउन टेम्परेचर का डिस्प्ले होगा और यहाँ पे आईआर प्लेट्स का जो टेम्परेचर है वो डिस्प्ले होगा और साथ में ये ग्राफ भी आपको यहाँ पे डिस्प्ले होगा। तो अभी हीटिंग स्टार्ट हो गया है और टाइम भी कंज्यूम होने लगा है, हीटिंग जो है वो बढ़ने लगा है। तो इसका पूरा प्रोफाइल जो है वो ख़त्म होने तक हम उसको वेट करेंगे। जैसे ही प्रोफाइल ख़त्म होने को होगा, बज़र आएगा, तो बज़र के टाइम पे हमें आईसी को पिक कर लेना है। हीटर को यहाँ से मूव करके आईसी को पिक कर लेना है। तो ये अभी बज़र आ गया है, इसमें पिकअप लिख के आ गया। तो उस टाइम पे हीटर को अप करके साइड में कर देना है और ये ट्वीज़र से हम ये आईसी को इजीली ऐसे उठा सकते हैं। ये आप देख सकते हैं कि आईसी जो है बहुत इजीली और विदाउट एनी डैमेज और कोई पीसीबी का भी ट्रैक कोई डैमेज नहीं हुआ, उस प्रकार से इजीली रिमूव हो गई है। अब इसको रीबॉल करके यहाँ पे रिमाउंट करना है।
तो अभी ये आईसी को हमने रिबॉल कर दिया है और यहाँ पे पीसीबी को क्लीन करके वहाँ पे हल्का सा फ्लक्स लगा दिया है, बीजीए फ्लक्स। बीजीए फ्लक्स अच्छी क्वालिटी का होना बहुत ज़रूरी है, जिसमें, जिससे जो है स्ट्रेंथ अच्छी रहेगी। अभी आईसी को यहाँ पे जो उसका वन नंबर का जो मार्क रहता है वहाँ पे उसको से ओ एंगल लेके सेट कर देना है और हीटर को अगेन आईसी के ऊपर माउंट कर देना है। और यहाँ पे प्रोफाइल ऑलरेडी सिलेक्टेड है, जो 265 टेम्परेचर उसका हाईएस्ट है। और यहाँ पे रन बटन प्रेस कर देंगे तो अगेन यहाँ पे रनिंग लिख के आ गया। ये टाइम जो है वो लैप्स होने लगा और हीटिंग जो है वो बढ़ने लगा, इंक्रीज़ होने लगा और ग्राफ भी जो है वो दिखाएगा। जैसे दोनों हीटर जो है वो एक ही साथ में हीटिंग हो रहा है। तो अब इसका पूरा प्रोफाइल जो है वो ख़त्म होता है और बज़र आता है तब तक हम वेट करेंगे।
तो अभी जैसे ही प्रोफाइल ख़त्म होने को रहेगा तो यहाँ पे बजर आ जाएगा, जिससे हमें इंडिकेट होगा कि अभी प्रोफाइल जो है वो ख़त्म होने लगा है। तो अभी यहाँ स्टॉप लिख के आ गया और जो है कूलिंग स्टार्ट हो गया। अभी यहाँ साइड से फ़ैन जो है वो पीसीबी को ठंडा करेगा और हीटर भी नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे आ जाएंगे। तो हमें अभी पीसीबी को हिलाना नहीं है क्योंकि अभी हीटेड है। हीटर को अप करके साइड में कर देना है और ये पीसीबी को नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे आए उसके बाद में इसको ऑपरेट करना है। तो अब देख सकते हैं कि ये आईसी जो है वो पहले के जैसे ही यहाँ पे अच्छे से माउंट हो गई है। सो फ्रेंड, इसी तरह से आप कोई भी प्रकार की आईसी हो, चाहे वो छोटी हो, बड़ी हो, विंडो वाली हो, या अभी जो नए लैपटॉप्स में न्यू जनरेशन के जो लैपटॉप्स के प्रोसेसर आते हैं उसको भी आप बिल्कुल इजीली ये मशीन के ऊपर रिमूव कर सकते हैं और रिबोल करके वापस इसको माउंट कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, ज़्यादा जानकारी के लिए आप हमारे नीचे दिए गए नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं, या तो हमारा ईमेल के द्वारा भी आप कांटेक्ट कर सकते हैं जो कि नीचे दिया गया है। और हमारा चैनल जो है वो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। इसी तरह से हम आपको नए नए टेक्निकल जो एडवाइजरी है वो आपको देते रहेंगे। Thank you friends.